हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। हम लोग class6 की हिंदी पढ़ रहे थे malhar Meri Maaa पार्ट 6। तो इसकी हमने शब्दार्थ देख ली थी, इस कहानी को पढ़ लिया था। बहुत ही भावुक भरी कहानी थी। उन्होंने अपने आखिरी दिनों में, बिस्मिल जी ने आखिरी दिनों में ये अपनी आत्मकथा लिखी थी। भाई पढ़ के तो मेरे तो आंखों में आंसू आ गए। चलिए अब हम इसके प्रश्नोत्तर पे चलते हैं। हमने परिचय भी देख लिया था, लेखक का परिचय। अब हम प्रश्नोत्तर करते हैं पाठ से। पहला प्रश्न है मेरी समझ से नीचे दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है, उसके सामने तारा बनाइए। पहला, किंतु यह इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती। बिस्मिल को अपनी किस इच्छा के पूर्ण न होने की आशंका थी? भारत माता के साथ रहने की, अपनी प्रतिज्ञा पर दृढ़ रहने की, अपनी माँ की जीवन पर्यंत सेवा करने की, या भोग विलास तथा ऐश्वर्य भोगने की। तो ये इच्छा थी उनकी जो पूरी होती हुई उनको नहीं दिखाई दे रही थी। तो आप थर्ड पे स्टार बनाएंगे। चलिए नेक्स्ट है उनका, राम प्रसाद बिस्मिल की माँ का सबसे बड़ा आदेश क्या था? देश की सेवा करें, किसी कभी किसी के प्राण ना ले, कभी किसी से छल ना करें, सदा सच बोले। तो उन्होंने बोला था कि कभी किसी के आप प्राण नहीं लेंगे, मृत्युदंड नहीं लेंगे। आप अब अपने मित्रों के साथ तर्कपूर्ण चर्चा कीजिए कि आपने यह ही उत्तर क्यों चुने। तो आप इसमें लिखेंगे, बिस्मिल जी की आत्मकथा से स्पष्ट होता है कि उनकी सबसे बड़ी इच्छा अपनी माँ की सेवा करने की थी, लेकिन वे इसे पूर्ण नहीं कर पाए। तो हम यहाँ पे लिखते हैं थर्ड वाला, बिस्मिल जी की आत्मकथा से स्पष्ट होता है कि उनकी सबसे बड़ी इच्छा सबसे बड़ी इच्छा अपनी माँ की सेवा करना थी, लेकिन वे इसे लेकिन वे इसे पूर्ण नहीं कर पाए। चलिए अगला प्रश्न चलते हैं हम लोग। पंक्तियों पर चर्चा। चलिए पंक्तियों पर चर्चा करनी है। पाठ में से चुनकर कुछ पंक्तियां नीचे दी गई हैं, इन्हें पढ़कर समझिए और इन पर विचार कीजिए। आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? कक्षा में अपने विचार साझा कीजिए और लिखिए। पहला है, कौन सी पंक्ति है? यदि मुझे ऐसी माता ना मिलती तो मैं भी अति साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह फंसकर जीवन निर्वाह करता। चलिए इसमें आपको कौन पंक्ति में क्या समझ में आ रहा है, हम इस पे पहले चलते। इस पंक्ति को पढ़ के कुछ बातें तो साफ क्लियरली स्पष्ट होती हैं कि बिस्मिल की माँ के प्रति जो अटूट श्रद्धा है वो बहुत ज्यादा थी। बिस्मिल ने स्वयं को देश की स्वतंत्रता के लिए पूर्णतः समर्पित कर दिया था। बिस्मिल को क्रांतिकारी जीवन की प्रेरणा और सहयोग अपनी माँ से प्राप्त हुआ था। तो चलिए हम इन प्रश्नों के उत्तर लिखते हैं। पहला प्रश्न था यदि, तो चलिए हम इसको ये जो का वाला प्रश्न है इसका आंसर देखते हैं। तो का वाले का है बिस्मिल की माँ के प्रति अटूट श्रद्धा, पॉइंट इस पॉइंट वाइज में आप लिख सकते हैं। दूसरा पॉइंट लिखेंगे बिस्मिल को क्रांतिकारी क्रांतिकारी जीवन की प्रेरणा और सहयोग अपनी माँ से प्राप्त हुआ था। क्रांतिकारी में यहाँ पे बिंदी लगाइएगा। तीसरा पॉइंट लिखेंगे बिस्मिल ने स्वयं को देश की स्वतंत्रता के लिए पूर्णतः समर्पित कर दिया था। चलिए अगला है खावाला, खावाला भी देख लेते हैं। खा में है उनके इस आदेश की पूर्ति करने के लिए मुझे मजबूरन दो एक बार अपनी प्रतिज्ञा भंग करनी पड़ी, क्योंकि माँ ने आदेश क्या दिया था कि कभी किसी को प्राण हानि नहीं पहुंचाना, प्राण दंड नहीं देना, लेकिन उन्हें अपनी प्रतिज्ञा भंग करनी पड़ी, इसका मतलब उन्होंने किसी को दंडित किया है। पहला पॉइंट हम लिखेंगे माता जी ने सबसे बड़ा आदेश बिस्मिल को दिया था कि कभी किसी की प्राण हानि ना हो। माता ने, यहाँ पे माता शब्द छूट गया है, माता ने शिक्षा दी थी कि शत्रु को भी प्राणदंड ना मिले। तो भाई ये उनकी माता का आदेश था जो कि उन्होंने माना था। सेकंड पॉइंट में हम लिखेंगे बिस्मिल ने कुछ लोगों को प्राणदंड देने की प्रतिज्ञा ली थी, किंतु माँ ने वादा लिया कि वे प्राणदंड के रूप में बदला नहीं लेंगे। इसमें हम लोग प्रश्न लिखेंगे। चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। अगला है हमारा मिलान करें। पाठ में से चुनकर कुछ शब्द नीचे दिए गए हैं, अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें इनके सही अर्थ या संदर्भों से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट, पुस्तकालय या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं। तो पहला शब्द है देवनागरी, दूसरा आर्य समाज, तीसरा मिजनी, फोर्थ गोविंद।
सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। इटली के गुप्त राष्ट्रवादी दल का सेनापति इटली का मसीहा था, जिसने लोगों को एक सूत्र में बांधा था। महर्षि दयानंद द्वारा स्थापित एक संस्था, भारत की एक भाषा लिपि जिनमें हिंदी, संस्कृत, मराठी आदि भाषाओं लिखी जाती हैं। देखिए आप लोग, इसमें मैंने एक शब्द पिछली बार जब मैं अभी पार्ट वन में पढ़ा रही थी तो बोला था मेजनी, तो मैं बताना भूल गई। चलिए इसमें हम आपको बताते हैं। तो देवनागरी का क्या होगा, भारत की एक लिपि है जो जिसमें हिंदी, संस्कृत और मराठी काफी सारी भाषाएं लिखी जाती हैं। आर्य समाज, आर्य समाज की महर्षि दयानंद द्वारा संस्थापित किया गया था। मेजनी है इटली के गुप्त राष्ट्रपति राष्ट्रवादी दल का सेनापति, इटली का मसीहा, जिसने लोगों को एक सूत्र में बांधा था, उसे बोलते हैं मेजनी। गोविंद सिंह, गोविंद सिंह सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे। उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। सोच विचार के लिए है, पाठ को एक बार फिर से पढ़िए, दिए गए प्रश्नों के बारे में पता लगाकर अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। तो हम कुछ प्रश्नों पे चलते हैं। बिस्मिल की माता जी जब ग्यारह जब ब्याह कराई थी तो उनकी आयु काफी कम थी, ग्यारह वर्ष शायद बताया था कहानी में। फिर भी उन्होंने स्वयं को अपने परिवार के अनुकूल कैसे ढाला, इसका चलिए भाई बताइए कैसे ढाला था। खा है, उन्होंने अपनी इच्छा शक्ति के बल पर स्वयं को कैसे शिक्षित किया। तो चलिए दोनों प्रश्नों के उत्तर हम लिखते हैं। पहला प्रश्न लिखेंगे हम, बिस्मिल की माँ ग्यारह वर्ष की उम्र में विवाहित होकर अपने ससुराल आई थी। उन्होंने लगन से जल्द ही गृह कार्य सीख लिया, परिवार के कामकाज को कुशलता पूर्वक करने लगी। बिस्मिल के जन्म के पांच या सात वर्ष बाद उन्होंने हिंदी पढ़ना पठन, एक सेकेंड, यहाँ पर पढ़ना है, पढ़ना सीख लिया था। आगे चलकर बिस्मिल उनकी बहनों को भी पढ़ाना शुरू कर दिया। अगला प्रश्न था हमारा, उन्होंने अपनी इच्छा शक्ति के बल पर स्वयं को कैसे शिक्षित किया? तो इसमें हम लिखेंगे, माता जी की इच्छा शक्ति दृढ़ थी। विवाह के कुछ वर्षों बाद उन्होंने घर पर ही शिक्षित सहेलियों के संपर्क में देवनागरी की किताबें पढ़ना सीख लिया। माता जी अत्यंत परिश्रमी थी। गृह कार्य कर गृह कार्य कर चुकने के बाद जो समय मिल जाता वे उसमें पढ़ाई लिखाई करती। इस प्रकार माता जी ने प्रबल इच्छा शक्ति का उदाहरण प्रस्तुत किया। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, बिस्मिल को साहसी बनाने में उनकी माता जी ने कैसे सहयोग दिया? दूसरा प्रश्न है हमारा, तो दूसरा हम प्रश्न ये रहा हमारा, ओके, इसमें यहाँ पे पॉइंट नंबर नहीं डला, ये वाला है। बिस्मिल के व्यक्तित्व निर्माण में उनकी माता ने बहुत बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उन्होंने जीवन के हर कदम पर अपने सुपुत्र बिस्मिल को प्रोत्साहन दिया। कहानी में हमने पढ़ा था, दादी बता रहे थे, दादा दादी और पिताजी किसी भी चीज के लिए उनके साथ नहीं थे, लेकिन उनकी माँ थी। छोटी उम्र में ही अपनी माता जी से प्रेरणा लेकर बिस्मिल साहस, वीरता और देश सेवा के पथ पर चले। जन्मभूमि पर न्यौछावर होने वाले पुत्र पर उन्हें गर्व था। संकटों में भी उन्होंने अपने पुत्र को अधीर नहीं होने दिया। चलिए अगला प्रश्न है तीसरा हमारा, आज से कई दशक पहले बिस्मिल की माँ शिक्षा के महत्व को समझती थी, बताइए कैसे? भाई जब ये हमारे देश में जब ये स्वतंत्रता नहीं मिली थी, अंग्रेजों का शासन था, तब लेडीज या फिर आप महिलाएं कह सकते, लेडीज कह सकते, ज्यादा शिक्षित नहीं थी, बहुत ही कम परसेंट में शिक्षित थी। तो कुछ जो लेडीज समझती थी शिक्षा को, वो कैसे समझ पाती थी कि भाई शिक्षा हमारे लिए जरूरी है? तो इसका प्रश्न हम लिखेंगे, बालक बिस्मिल से प्रेम, साहस, दृढ़ता के भाव उनकी माँ ने भरे थे। कम उम्र में विवाह हो जाने के बाद भी उनकी माँ अपनी इच्छा शक्ति के बल पर स्वयं को शिक्षित करती रही। कुछ वर्षों बाद उन्होंने बिस्मिल और उनकी छोटी बहनों को भी पढ़ाया लिखाया। अपनी शिक्षा और वाणी से बिस्मिल के जीवन मूल्यों में सुधार किया। माँ के प्रोत्साहन का ही परिणाम था कि राम प्रसाद धर्म के मार्ग पर चलकर उत्तम शिक्षा ग्रहण कर सके। ये था हमारा तीसरे का प्रश्न। अब हम चलते हैं चौथा क्वेश्चन क्या है। चौथा प्रश्न, हम कैसे कह सकते हैं कि बिस्मिल की मां स्वतंत्र और उदार विचार वालों की थी? तो देखिए इस, इस पार्ट में कुछ वाक्य ऐसे आए थे जिसमें बताया गया था। तो चलिए, हाँ, राम प्रसाद बिस्मिल जी की मां स्वतंत्र और उदार विचार वालों सशक्त महिला थी। बिस्मिल को हर क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती रही, क्योंकि हमें पाठ में पता चला था कहानी में कि उन्होंने हर चीज के लिए प्रेरित किसने किया था, उनकी माँ ने। शिक्षा आदि के अतिरिक्त वे उन्हें देश सेवा हेतु विभिन्न सम्मेलनों में भाग लेने के लिए उत्साहित करती। बिस्मिल की बहनों को भी छोटी आयु में उनकी माँ ही शिक्षा दिया करती। अपनी माँ के स्वतंत्र और उदार विचारों के कारण वे स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी गतिविधियों में भाग ले सके। माँ भारती को गुलामी की जंजीरों से मुक्त मुक्ति दिलाने के लिए संकल्प बान बने, संकल्पवान बने। पूर्ण विराम। चलिए अगला प्रश्न है हमारा, चलिए अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर, आत्मकथा की रचना। यह पाठ राम प्रसाद बिस्मिल की आत्मकथा का अंश है। आत्मकथा यानी अपनी कथा। दुनिया में अनेक लोग अपनी कथा लिखते हैं, कभी अपने लिए तो कभी दूसरों के पढ़ने के लिए। कुछ लोग तो सिर्फ अपने आप से खुद को ही खुद अपनी कथा पढ़ने के लिए लिखते हैं, लेकिन कुछ लोग दूसरों के लिए पढ़ने। पहला इसमें का वाला प्रश्न है, इस पाठ को एक बार फिर से पढ़िए और अपने अपने समूह में मिलकर इस पाठ की ऐसी पंक्तियों की सूची बनाइए जिनसे पता लगे कि लेखक अपने बारे में कह रहा है। तो भाई ऐसी हमने काफी सारी लाइनें पढ़ी थी जिसमें साफ स्पष्ट पता चल रहा था कि लेखक अपने बारे में, अपनी माँ के बारे में बता रहा है। खा है अपनी समूह की सूची को कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए। तो चलिए हम लोग फटाफट इसके भी प्रश्न लिख लेते हैं। चलिए यहाँ पर मैं लिख रही हूँ का प्रश्न का, माता जी मेरी मेरा उत्साह भंग ना होने देती थी, जिससे कारण उन्हें अक्सर पिताजी की डांट फटकार तथा दंड सहन करना पड़ता था। ये हमने स्टार्टिंग में ही पढ़ा था जब उन्होंने लिखा था। आप लोग चाहें तो मैं ये सेंटेंस लिखने की बजाय बुक में ही बता देती हूँ, वो आप सीधे नोट डाउन कर सकते हैं। तो चलिए हम पहले बुक से ही देख लेते हैं। ये पूरे पूरे सेंटेंस वो ही लिखने हैं। तो ये कहाँ लिखा था, माता जी मेरी, आ, ओके जस्ट फर्स्ट लाइन ही लिखी है, माता जी मेरी उत्साह भंग ना होने देती थी। पहला पॉइंट डाल के आप ये लिखेंगे, जिसके कारण उन्हें अक्सर पिताजी की डांट फटकार तथा दंड सहन करना पड़ता था। ये फर्स्ट पॉइंट आपका हो गया। नेक्स्ट पॉइंट हम लिखेंगे, यहीं पे है एक समय, इसमें भी बताया जा रहा है मेरे, तो इसमें क्या बताया जा रहा है, मेरे पिताजी दीवानी मुकदमे में किसी पर दावा करके वकील से कह रहे थे कि जो काम हो वह मुझसे करवा ले। तो इसमें भी पता चल रहा है कि लेखक अपने पिता के साथ हुए प्रसंग का वर्णन कर रहे हैं और इसमें अपनी माँ और अपने बचपन की स्थिति बता रहे हैं। अगला पॉइंट हम लिख सकते हैं इसमें, अगला है इसमें तुम्हारी एक कहाँ पर है, जस्ट अ मिनट, कदापि किंतु मुझे अच्छा प्रभाव, ओके थर्ड पॉइंट यहाँ से लिख सकते हैं, धार्मिक जी धार्मिक जीवन में भी तुम्हारे ही प्रोत्साहन ने सहायता दी है। तो इसमें भी बता रहे हैं सीधे सीधे अपनी माँ की तरफ इशारा कर रहे हैं कि आप ही ने मेरी सहायता की है। अगला लिख सकते हैं, महान से महान संकट में भी तुमने मुझे अधीर नहीं होने दिया। ये भी अपनी माँ से ही वो कह रहे हैं। चलिए अगला, चलिए चार ही पॉइंट लिखिए। और लिखना चाहते हैं तो इसमें काफी सारे ऐसे हैं जहाँ पे मैं मेरी इस तरह से बात हुई है, तो वो जो बिस्मिल जी हैं वो किससे कर रहे हैं, अपनी माँ से। अगला पॉइंट ये भी लिख सकते हैं, इन संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तथा ऐश्वर्य की इच्छा नहीं है, केवल एक इच्छा है कि मैं एक बार श्रद्धा पूर्वक तुम्हारे चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना लूं। तो ये भी पॉइंट आप लिख सकते हैं, चाहे यहाँ तक लिखिए, फोर्थ पॉइंट या फिफ्थ पॉइंट होगा, आप लोग देख ही लीजिएगा। चलिए अगला प्रश्न हम चलते हैं। अब हमारा अगला प्रश्न है, पाठ से आगे नहीं नहीं अभी है शब्द शब्द प्रयोग तरह तरह के। माता जी उनसे अक्षर बोध करती। इस वाक्य में अक्षर बोध का अर्थ है अक्षर का बोध या ज्ञान। अक्षर का बोध मतलब अक्षर का ज्ञान लेती थी कि कौन सा अक्षर कैसा है। एक अन्य वाक्य देखिए, जो कुछ समय मिल जाता उसमें पढ़ना लिखना करती। इस वाक्य में पढ़ना लिखना अर्थात पढ़ना और लिखना। हम लेखन में शब्दों को मिलाकर छोटा बना लेते हैं, जिससे समय, स्याही, कागज आदि की बचत होती है। संक्षेपीकरण मानव का स्वभाव भी है। इस पाठ में ऐसे शब्द खोजकर सूची बनाइए। देखिए पढ़ना लिखना, तो बीच में हमने ये जो हाइफन लगाया ना छोटा सा, तो वो और की जगह पे लगाया, तो हमने और नहीं लिखा है। यहाँ पे भी जैसे अक्षर बोध, यहाँ पे और आना था ऐसे अक्षर का बोध, लेकिन हमने नहीं लिखाया। क्यों? क्योंकि हमने संक्षेप कर दिया, छोटा कर दिया। तो ऐसे ही पाठ में कुछ ऐसे शब्द आए हैं जो इन्होंने संक्षेप किए गए हैं, तो आपको ऐसी सूची बनानी है या फिर आप उन्हें फाइंड आउट करके ढूंढ के लिखने हैं। तो पहला पॉइंट यहाँ पे लिख सकते हैं, सबसे पहली लाइन में था डांट फटकार, डांट फटकार। नेक्स्ट है कामकाज। बोलती बोला था कि मेरी माँ सारा अपना कामकाज खत्म करके पढ़ाई करती थी, हिंदी देव, देवनागरी लिखी पढ़ती थी। उठना बैठना, उठना बैठना। अगला है अंदर बाहर, अंदर बाहर। फिफ्थ देश सेवा, इसमें होगा देश की सेवा, लेकिन हमने किया देश सेवा। छठवां है पालन पोषण, पालन पोषण, पालन और पोषण होगा, लेकिन हम करेंगे पालन पोषण, ये हाइफन लगा। चलिए ये शब्द कुछ थे जो हमने बुक से पाठ से निकाले हैं। अब अगला है पाठ से आगे आपकी बात। राम प्रसाद बिस्मिल के मित्रों के नाम खोजिए, स्वतंत्रता आंदोलन में उनकी भागीदारी पर चर्चा कीजिए। देखिए राम प्रसाद जी के कुछ दोस्त भी थे, तो उनकी भागीदारी क्या रही स्वतंत्रता संग्राम में, हमें इस पे लिखना है। पहले हम दूसरा प्रश्न भी पढ़ लेते हैं। नीचे लिखे बिंदुओं को आधार बनाते हुए अपनी माँ या अपने अभिभावक से बातचीत कीजिए, उनके बारे में गहराई से जानिए कि उनका प्रिय रंग, भोज पदार्थ, गीत, बचपन की यादें, प्रिय स्थान आदि कौन-कौन से थे। जैसे आपका जन्म कहाँ हुआ, अपनी माँ से, अपने पापा से, किसी से भी पूछ सकते हैं। आपकी प्रिय पुस्तक कौन सी, आपका सबसे पसंदीदा रंग कौन सा है, कौन सी डिश उन्हें ज्यादा अच्छी लगती है, जो भोज पदार्थ, कौन से गाने उन्हें ज्यादा अच्छे लगते हैं, ये आपको खुद से करना। ये वाला प्रश्न मैं करवाती हूँ। उनके मित्रों के नाम हम लिख सकते हैं भगत सिंह। भगत सिंह तो इसमें आया भी था, इस पार्ट में हमने उन पर पढ़ा भी था कि भगत सिंह ने बोला था, तो भगत सिंह।
देखिए आप लोगों को दिखाएं, ऊपर सबसे पहले हमने जब पाठ की शुरुआत की थी तो उसी में हमें यहाँ पे मिला था। ये देखिए, स्वतंत्र प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह बिस्मिल के बारे में बोला था। और दूसरे सबसे अच्छे भगत सिंह थे और दूसरे मित्र कौन थे? अशफाक अशफाक उल्ला खान, अशफाक उल्ला खान। ये मुस्लिम थे और हिंदू मुस्लिम की एकता के मिसाल थे बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान। ये उर्दू भाषा के बहुत अच्छे शायर थे और इन्होंने क्या किया था, बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान Hindustan Republican Association H R A के संस्थापक सदस्य थे। ये लिखना जरूरी नहीं क्योंकि इसमें हमें सिर्फ पूछा गया है कि जो स्वतंत्रता में आंदोलन में उनकी भागीदारी कैसी रही। तो इन दोनों लोगों ने क्या किया था, जो भगत सिंह थे, अशफाक उल्ला खान और चंद्रशेखर आजाद, एक ट्रेन डकैती हुई थी काकोरी कांड, उसमें इन्होंने जो अंग्रेजों का खजाना था, एक तरह से सोना था या रुपए थे, तो वो काकोरी उन्होंने ट्रेन जा रही थी, उस ट्रेन में उन्होंने डकैती की थी, जिसकी वजह से इनको भी गिरफ्तार करके फांसी दे दी गई थी। तो हम इसमें लिख सकते हैं यहाँ पे बिस्मिल और इनके मित्रों ने, अगला पॉइंट लिखेंगे बिस्मिल, जस्ट अ मिनट यहाँ से लिखते हैं, बिस्मिल बिस्मिल और इनके मित्रों ने काकोरी ट्रेन डकैती, काकोरी ट्रेन डकैती जैसी कई घटनाओं में कई घटनाओं में हिस्सा लिया था। और ये काकोरी ट्रेन डकैती के बाद जो स्वतंत्रता की जो लड़ाई चल रही थी उसमें काफी बड़ा मोड़ देखने को मिला था। अगला है हमारा पुस्तकालय या इंटरनेट से। आप पुस्तकालय में राम प्रसाद बिस्मिल की आत्मकथा खोज के पढ़िए। अगर आपको नहीं मिलती तो आप लोग गूगल पे भी जाके पढ़ सकते हैं, गूगल से सर्च करके। देशभक्तों से संबंधित अन्य पुस्तकें हैं जैसे उनके पत्र, आत्मकथा, जीवनी आदि पढ़िए, अपने मित्रों से साझा कीजिए। आपको स्वयं पढ़नी है। शब्दों की बात, आप अपनी माँ को क्या कहकर संबोधित करते हैं? अन्य भाषाओं में माँ के लिए प्रयुक्त संबोधन और माँ के लिए शब्द ढूंढिए। क्या उनमें कुछ समानता दिखती है? हाँ तो क्या? कुछ और भाषाएं होती हैं जिनमें हमें हिंदी, जैसे हिंदी में हम लोग क्या बोलते हैं जनरली, हिंदी वाले भाषी वाले क्षेत्र वाले माँ और मम्मी, अम्मा ये बोलते हैं। और गुजराती में क्या बोलते हैं? गुजराती, गुजराती में बोलते हैं माँ। और मोदी क्या बोलते हैं, जो मोदी हमारे बा बोलते हैं ना गुजराती में। तमिल, तमिल में अम्मा बोलते हैं। संस्कृत में जननी बोलते हैं, जननी और माता। और मराठी में आई। चलिए ये हमने कुछ भाषाओं के नाम लिखे, उनमें क्या समानता है? समानता सबसे ज्यादा सबसे क्या है कि जो माँ शब्द का उल्लेख है वो बार-बार आ रहा है। आज की पहेली, यहाँ दी गई वर्ग पहेली से पाठ से बारह विशेषण दिए गए हैं, उन्हें छांटकर पाठ में रेखांकित कीजिए। आपको पता होगा विशेषण वो होते हैं जो वाक्य की विशेषता बताते हैं, तो उसको हम विशेषण बोलते हैं। तो इसमें हमें विशेषण कौन-कौन से हैं उस पे हमें हाईलाइट कर देती हूँ अलग-अलग कलर से। जैसे है मंगल में, प्रत्येक, बारह विशेषण हैं। मनोहर, ये मनोहर, ओ ज्यादा डार्क कर दिया, सॉरी, बिल्कुल लाइट करती हूँ, मनोहर। अगला है, अगला इसमें है छोटी, छोटी और खूब, ग्यारह और धार्मिक, ये धार्मिक। अगला कलर ले लेते हैं, हाँ ओके ये वाला लेते हैं। चलिए साधारण, ये एक विशेषण है। और है आ, दुख भरी, ओके, महान, स्वाधीन, एंड इसमें छोटी हो गया, ये भी हो गया, मुझे नहीं लगता। One two three four five six seven eight nine ten eleven, eleven हो गए। एक आपका विशेषण और रह गया है, ओके लास्ट है बड़ापन। चलो ये हो गए हमारे। अगला है हमारा झरोके से ए मातृभूमि।
राम प्रसाद बिस्मिल की जी की है। ए मातृभूमि तेरी जय हो, सदा विजय हो, प्रत्येक भक्त तेरा सुख शांति कांतिमय हो। अज्ञान की निशा में दुख से भरी दिशा में संसार के हृदय में तेरी प्रभा उदय हो। तेरा प्रकोप सारे जग का महाप्रलय हो, तेरी प्रसन्नता ही आनंद का विषय हो। वह भक्ति दे की बिस्मिल सुख में तुझे न भूले, वह शक्ति दे की दुख में कायर न न यह हृदय हो। ये राम प्रसाद जी ने खुद लिखी है कायर, ये शायद मुझे लगता है आखिरी वक्त में ही लिखी है, जिस तरह से इसमें शब्द यूज किए हुए हैं कि वह शक्ति दे कि दुख में कायर ना हृदय, शायद लास्ट समय में जब उन्हें फांसी होने जाए तो उनका हृदय कायरता से डरे नहीं। तो इसमें बोले हे मातृभूमि तेरी जय हो, तेरी सदा विजय हो, तेरी हमेशा जय होती रहे। प्रत्येक भक्त जो भी एक एक भक्त है तेरा सुख शांति में कांति में सब सुख से शांति से रहे। अज्ञान की निशा हो, अज्ञान की निशा होता अज्ञान का जो अंधेरा है वो हटे, दुख से भरी दिशा में संसार के हृदय में तेरी प्रभा उदय हो। जो संसार के हृदय उसमें तेरी उदय हो, उसमें आप तेरा प्रकोप सारे जग का महाप्रलय हो, तेरी प्रसन्नता ही आनंद का विषय हो। वह भक्ति देव की बिस्मिल सुख में तुझे न भूले। मतलब कभी भी कोई भी सुख आए तो हम धरती माँ को या इस देश की जो भक्ति देशभक्ति इसको हम नहीं भूलना चाहिए। वह शक्ति दे कि दुख में कायर ना हो यह हृदय। चलिए खोजबीन के लिए माँ से संबंधित पांच रचनाएं पुस्तकालय में खोजें, अपनी पत्रिका में लिखें। ये चैप्टर हमने यहाँ पूरा कंप्लीट कर लिया। पार्ट थ्री में मैं इसके इंपोर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपोर्टेंट होंगे वो मैं सारे इसमें डाल दूंगी पार्ट थ्री में। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। बाय।